ओम शांति, बाबा हम सभी को संपन और संपोन बनाने के लिए निरंतर गाइडेंस दे रहे हैं, जो आत्माएं संपोन और संपन बनेगी, वे पूनिमा के चंद्रमा की तरहे विश्वगगन में चमकेगी, उनके द्वारा ही संसार से अज्ञान का अंकार विनास होगा, वे इस अंसार को ने दिशा देने वाली होगी, उनही का बहुत ज़्याद महत उस अंसार में होगा, भगवानों आच्छे, जरात आगे चलो, अंत का समय आने दो, जिनात्माओं ने लंबे काल से साथ निभाया है, उनका इस रस्ती पर कितना महत हो जाएगा, ये सभी देखेंगे, तो हमें ध्यान देना है, हमें अपने लक्स की और चलना है, लक्स को भूल कर और बातों में विचलित हो जाना, ये इस समय बुद्धी मानी नहीं होगी, सभी के लिए साक्सी भाव धारन करते हुए, हर आत्मा अपना अपना पाट वजा रही है, ऐसा साक्सी भाव रखते हुए, हमें स्वयम को माहान बनाना है, किसी भी उल्जन में उलज कर जो रह जाएंगे, वो अपनी मंजिल पर कभी नहीं पहुँचेंगे, और जो लाइट हाउस बन जाएंगे, वो सारी संसार को मंजिल दिखाएंगे, उस पर चलने का मार्ग दिखाएंगे, तो आईए हम संपन्ता और संपूर्णता की ओर चलें, और दूसरा भगवानों वाच्च याद करें, मैंपन और मेरे पन का त्याग कर देना ही, संपन्न बनना और संपूर्ण बनना है, यही आधार है, कितने सुक्सम बात बाबा ने कही, प्रन्तु बड़ी सुक्समता से यह मैंपन मनुस के अंदर आ जाता है, हम कोई भी कारिये की सफलता को देख, पहले बाबा का गुर्णगान करने लगते हैं, वाँ बाबा तुमने कितना अच्चा किया, फिर अपना भी गुर्णगान करने लगते हैं, हमने भी यह किया, इसलिए जब दोनों का गुर्णगान मिक्स हो जाता है, तो आत्माओं पर हमारा गहरा प्रभाव नहीं पड़ता, क्योंकि यह सुक्सम मैंपन दूसरों की भावनाओं को समाप्त कर देता है, बहुत सुंदर बात बाबा ने कही है, कि मैंपन का त्याग ही, मेरे पन का त्य ही आधार है अस्रतनों का भी, अस्रतन बनने वालों को ऐसा योग्युक्त हो जाना चाहिए, बाबा की शक्तियों को इतना सुक्समता से पहचान लेना चाहिए, कि मैं और मेरे का कहीं अन्सीन रह जाए, तो हम इसको बहुत सुक्समता से लें, और चेक कर लें, कि कहां सुक्सम रूप से मेरा पन तो नहीं है, बड़ी गहरी जड़े हैं इन दोनों की, मेरा परिवार, मेरी धनसंपत्ती, मेरा मानशान, मेरे संसकार, मेरी सेवा, मैं, मैं, ये सब बहुत चलता है, लेकिन जो आत्मा है, मैं और मेरे का क्याक कर देंगे, बहुत बड़ी चीज है, पांच तत्तु भी उनके गले में सफलता की माला डालेंगे, वो प्रकरती के भी मालिक बन जाएंगे, और कदम कदम पर उन्हें सफलता प्राप्थोगी, तो बहुत एक बड़ी चीज इस पर हम ध्यान दें, जिनको जीवन में आगे चल कर महन सेवाएं करनी हैं, जिने इस अंसार को युग को बदलने में बाबा का बहुत बड़ा सहयोग करना है, वो मैं पन और मेरे पन से मुक्त होकर संपोर्ण समर्पन भाव से योग युक्त हो जाएं, तो कमाल होगी आज सारा दिन, हम इस पर बहुत ध्यान देंगे और चेक करेंगे कहां कहां मैं पन और मेरा पन आता है, हो सके तो इसकी लिस्ट भी बना लें, और सारा दिन अभ्य करेंगे आज, फरिष्टा सो देवता का, एक और हमारी फरिष्टे की ड्रेस तंगी है, देहे रूपी वास्त्र, दूसरी और देवताई ड्रेस, और मैं आत्मा इस ब्रहमन शरीर में हूँ, यहां से निकल कर, मैं देवताई स्वरूप धारन कर लेती हूँ, फिर वहां से निकल के फरिष्टा स्वरूप, इस तरह कभी फरिष्टे स्वरूप में, कभी देव स्वरूप में स्वयम को अनुभाव करेंगे, ओम स्यांती.